तो गाइस मैं भानु प्रकाश आप सभी का वेलकम करता हूं आज के इस क्लास में। और गाइस यहाँ पे मैं आपका रीजनिंग एजुकेटर, जो कि पिछले चार बार से मैं आपको फुल मार्क्स स्कोर करके दे रहा हूँ आपके रीजनिंग में, और प्लस एंड वेरीफाइड एजुकेटर के साथ साथ 96% मॉक हमारे क्वेश्चंस के मिलते हैं। माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे बात करेंगे हम लोग क्या कि गाइस यहाँ पे अनअकैडमी के अगर सब्सक्रिप्शन की बात करें तो अगर आपने अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लीजिए। माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे प्लस के क्या फ़ायदे हैं? प्लस के फ़ायदे हैं पर्सनल गाइडेंस होगा आपका, टेस्ट एनालिसिस, एक्सपर्ट गाइडलाइन और स्टडी मटेरियल के साथ साथ स्टडी प्लानर भी वहाँ पे अवेलेबल किया जाएगा। My dear friends, raise hand की जो फैसिलिटी है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, रेज हैंड की फैसिलिटी को। यहाँ पे क्या होगा कि आप अपने एजुकेटर के साथ लाइव बातचीत कर सकते हैं किसी भी क्वेश्चन पे। माय डियर फ्रेंड्स, ये हमारी सारी फ्री क्लासेस जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और डाउट पूछने का जो क्राइटेरिया है, आप लोग अपने आज का डाउट वाले सेशन से आप अपने डाउट जो है वो अपने एजुकेटर से रनिंग क्लास में पूछ सकते हैं। जी हाँ, आप अपने डाउट अपने एजुकेटर से रनिंग क्लास में पूछ सकते हैं। माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन, अभी थोड़ी देर पहले हमने जो स्लाइड लिया था उस स्लाइड में कुछ एरर होने की वजह से वो स्लाइड को जो है वो यहाँ से डिसमिस कर दिया गया है, उस स्लाइड को जो है वो यहाँ से हटा दिया गया है। तो माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी बच्चे लाइव हो जाइए और आज के इस सेशन का एंजॉय लेते हैं। आ जाइए फटाफट। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने जो है वो आ चुका है। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है गाइस। करिए, यहाँ पे स्क्वायर टेबल की बात करी गई है क्वेश्चन पे। करिए फटाफट, स्क्वायर टेबल की बात करी गई है क्वेश्चन पे। फास्ट एवरीवन, फटाफट एनरोल कर लीजिए, फटाफट ज्वाइन कर जाइए माय डियर फ्रेंड्स, फास्ट।
करिए फटाफट क्वेश्चन को फास्ट। चलिए, हेलो बेटा, कैसे हैं आप छोटी, हाउ आर यू? देखिए हमारे पास क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है बेटा, ध्यान से देखना, ये वही वाला क्वेश्चन है जिसपे आप अनअकैडमी वाली क्लास में डाउट हुए, डाउट हुआ था। क्वेश्चन पूरा नहीं दिख रहा है बेटा, क्वेश्चन की विजिबिलिटी हमने पूरी कर दी, देख लीजिए। जहां पे भी दिक्कत होगा आप मुझे बता दीजिए, वहां पे मैं क्वेश्चन आपको पूरा पढ़ के बता दूंगा, है ना, क्वेश्चन पूरा पढ़ के बता दूंगा। बन गया। देखिए स्क्वायर टेबल है बेटा। सबसे पहली बात क्या है, हमारे पास एक स्क्वायर टेबल है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक स्क्वायर टेबल लेंगे। अब इस स्क्वायर टेबल की अगर मैं बात करूं, इस स्क्वायर टेबल की अगर मैं बात करूं बेटा जी, तो स्क्वायर टेबल पे क्या है, सॉरी लीनियर है, सॉरी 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 क्या है, eight person sitting in a linear and some are facing north and some are facing south. सबसे पहली बात क्या है, इन क्वेश्चंस में कहा गया है कि लीनियर पे बैठे हुए हैं और some are facing south and some are facing north. ठीक है, लीनियर पे बैठे हुए हैं सभी लोग, कुछ लोग साउथ में देख रहे हैं और कुछ लोग नॉर्थ में देख रहे हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, आंसर की, आंसर की भेजिए, जितने लोगों का बन गया आंसर दिखाइए एक बार, जितने लोगों का बन गया है आंसर दिखाइए, और जितने लोगों का नहीं बना है फटाफट बनाइए। Not more than two person sits adjacent face, adjacent face in same direction. C is immediate right of E and G sits one of the extreme end of the row. यानी भी एक चीज क्लियर हो गया कि या तो G आपका यहां पे बैठा होगा या फिर G आपका यहां पे बैठा होगा, one of the extreme end of the row पे G बैठा हुआ है। ठीक है, लीनियर रो है बेटा, हाँ लीनियर रो है, लीनियर रो है। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या कहता है, अब क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि two person between G and H, तो जी और एच के बीच में दो लोग हैं, जी और एच के बीच में दो लोग हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्वेश्चन ये कह रहा था कि जी जो है वो अंतिम छोर पे बैठा हुआ है, दो लोग हैं। इसके बाद क्या कह रहे हैं, F sits immediate left of H, F जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है किसके, एच के। तो एच कहां देख रहा है, एक बार ऊपर देख सकता है एच और एक बार नीचे देख सकता है, भाई यही होगा ना, देख लीजिए।
देख लीजिए, F is third to the left of H, H के थर्ड लेफ्ट में, तो अगर एच को ऊपर दिखाओगे तो थर्ड लेफ्ट जी हो जाएगा, तो एच नीचे देखना पड़ेगा, तो एच के फर्स्ट सेकंड थर्ड लेफ्ट में कौन, एफ है। और एच को अगर नीचे दिखाओगे तो नहीं, तो एच को ऊपर दिखाओगे यहां पे तो एक दो तीन कौन है, एफ है। दोनों तरफ अलग अलग बन गया। शिक्षा बेटा क्लियर है यहां तक? अब है immediate neighbour of H is facing opposite direction to each other. H के दोनों पड़ोसी एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में देख रहे हैं। आगे है कि three person between F and E, तो एफ और ई के बीच में तीन लोग हैं और टोटल आठ लोग हैं, तो तीन उधर एक दो तीन चार पांच छह सात, तो एफ और ई के बीच में एक दो तीन ई यहां पे आ जाएगा, एफ एक दो तीन ई यहां पे आ जाएगा, एफ और ई के बीच में तीन लोग हैं। क्लियर है? नेक्स्ट, सी का फेस नॉर्थ डायरेक्शन में है, सी का फेस नॉर्थ डायरेक्शन में है, ए और डी इमीडिएट नेबर हैं एक दूसरे के, तब ए और डी इमीडिएट नेबर हैं एक दूसरे के, उनके लिए हमारे पास यही जगह बचता है ए और डी के लिए, और यहां पे ए और डी के लिए हमारे पास यही जगह बचता है ए और डी के लिए, क्योंकि देखो ना क्या है, one two three four five six seven, एक बिठा दो इधर आठवां, क्योंकि जी अंतिम छोर पे बैठा हुआ है, है ना, जी अंतिम छोर पे बैठा हुआ है। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, only one person sits between D and B, तो वन पर्सन, तो बेटा एक चीज क्लियर हो गया कि अगर डी यहां बिठाओगे तभी बी यहां पे बैठेगा। तब एक चीज कंफर्म हो गया यहां पे क्या, कि डी यहां पर और ए यहां पर, ये चीज कंफर्म हो गया, ये एफ था, है ना, डी यहां पर और ए यहां पर, बचा हमारे पास केवल एक जगह। आइए देख लेते हैं, एफ का फेस नॉर्थ डायरेक्शन में है, वेरी गुड, एफ का फेस नॉर्थ डायरेक्शन में है। इसके बाद है कि the, the person sits extreme and facing opposite direction, very good, each other, G face same direction as H, तो एच ऊपर है तो जी भी ऊपर देखेगा और ये नीचे देखने लगेगा, है ना, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया था ये बात कि भैया जो दोनों लोग हैं वो एक दूसरे के विपरीत देखेंगे। अब पहला लाइन हमारे पास है कि सी इमीडिएट राइट है ई के, तो ई का इमीडिएट राइट सी कब होगा, जब इसी वाले लाइन पे ई ऊपर की तरफ देखेगा तो यहां पे आपका सी हो जाएगा। अब सी को कंफर्म नीचे देखना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया था कि not more than two person sits adjacent faces to the same direction. अब ध्यान से देखो, ये दोनों ऊपर देख रहे हैं तो ये नीचे देखेगा तभी काम बनेगा।
अब ये भी ऊपर है, ये नीचे है, तो बचा हमारे पास D. D sits immediate neighbour of each other. अब एक बात बताइए सभी लोग, डी का फेस कहाँ होगा? डी का फेस कहाँ होगा? हाँ वही तो, इसीलिए तो पूछ रहा हूं कि डी का फेस कहाँ होगा। बाकी सबका तो क्लियर हो गया ना, इसीलिए तो पूछ रहे हैं कि डी का फेस कहाँ होगा। बताइए यहां पर डी का फेस कहाँ होगा? A and D immediate neighbour है, G sits one of the extreme end है, F sits third to the left of H है, C sits immediate right of E. C जो है वो इमीडिएट राइट है ई के, सी इमीडिएट राइट है ई के, तो ई के इमीडिएट, अच्छा ठीक है ठीक है, बट एक बात बताओ ना, तीनों हो जाएगा ना फिर यहां पे तो, फिर यहां पे तो तीनों हो जाएगा ना, तीनों हो जाएगा ना फिर यहां पे तो। अच्छा अगर यही केस ऊपर वाले में लेते हैं हम लोग, यही केस अगर ऊपर वाले में लेते हैं तो क्वेश्चन क्या है कि सी इमीडिएट राइट है ई के, तो ई के इमीडिएट राइट में है ना, ई के इमीडिएट राइट में, तो ऊपर वाला केस ए और डी है, तो यहाँ पे डी होगा, तो यहाँ पे आपका बी हो जाएगा, क्योंकि डी और बी के बीच में एक का गैप है। अब बचा ई, तो ई के बगल में सी को बिठाओगे, तो उस केस में हमारे पास क्वेश्चन था कि सी इमीडिएट राइट है ई के, तो ई के इमीडिएट राइट है, तो ई अगर आप नीचे दिखाओगे, ई अगर आप नीचे दिखाओगे तो ई का इमीडिएट राइट होगा ना सी, फिर तो ये वाला सीन बनेगा। हाँ फिर तो ये वाला सीन बनेगा आपका, फिर आपका डी का पोजीशन यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। फिर according to the question F का फेस नॉर्थ में है, तो according to the question F का फेस नॉर्थ में है, है ना। इसके बाद जी एच के जैसा, तो जी नीचे देखेगा और जी नीचे देखेगा तो बी ऊपर देखेगा, फिर तो आपका ये वाला केस बनेगा यहाँ पे। अच्छा सी नॉर्थ में है, ये हमारे क्वेश्चन में अवेलेबल था, तो सी नॉर्थ में देखेगा, तो क्वेश्चन क्या बनेगा, जी साउथ में देखेगा, सी नॉर्थ में देखेगा, इसके बाद ई नीचे की तरफ देखेगा, इसके बाद एच नीचे की तरफ देखेगा, फिर बना ए और फिर बना डी, फिर बना एफ ऊपर की तरफ देखेगा, फिर बना बी ऊपर की तरफ देखेगा, बी ऊपर की तरफ देखेगा। अब बचा हमारे पास ए और डी। तो ए और डी में ए तो क्लियर है ना कि अगर ये दोनों को नीचे ऊपर दिखाओगे तो डी नीचे दिखाना पड़ेगा और इसको ऊपर दिखाना पड़ेगा, तो फाइनल आंसर हमारा ये वाला बनेगा, ठीक है, क्योंकि यहां पे सी वाली पॉसिबिलिटी सही नहीं हो पा रही है। मिला लीजिए, फाइनल आंसर हमारा ये बनेगा क्योंकि सी की पॉसिबिलिटी यहां पे सही नहीं हो पा रही है। क्या समझे छोटे, क्लियर हुआ बेटी? अगर क्वेश्चन क्लियर ना हो तो बता देना, ठीक है एवरीवन, मैं फिर से रिपीट कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, ठीक है। अब यहां पे हमारे पास क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि four of the following are five alike one, एक ऑड वन आउट निकालना है। तो G F E H D, G F E H D, G G F E H D, तो डी नीचे है, है ना, ई नीचे है, एच नीचे है, जी नीचे है, एफ ऊपर है, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, F, option number B. Question number two का आंसर दीजिए बेटा, एवरीवन क्वेश्चन नंबर टू का आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर दीजिए, क्या आ रहा है? Very good. Who among the following is immediate left of A? A के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है? तो ए के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है? ए ऊपर देख रहा था, ए के इमीडिएट लेफ्ट में डी है, ठीक है, ए ऊपर देख रहा था, ए के इमीडिएट लेफ्ट में डी है, यानी option number C right answer is D. Clear है? Option number C right answer is D. अगला क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन नंबर थ्री करिए फास्ट, क्वेश्चन नंबर थ्री करिए फास्ट। किसका आंसर ई है? किसका आंसर ई है?
किसका आंसर ई है बेटा जी? A facing, A facing north है। ये कहां चला गया क्वेश्चन, रुको अभी दिखाते हैं आपको हम। ए फेसिंग नॉर्थ है तो उसके लिए, अच्छा हाँ ए का, ए के ना, तो ए नॉर्थ में तो आंसर एच पे आएगा ना बेटा, आंसर तो एच पे आएगा। The one who sit second to the left of D, none of these वाला केस बनेगा। ये तो बनेगा ही नहीं ना, डी तो बनेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे क्वेश्चन में क्या है, हमारे क्वेश्चन में ए के लेफ्ट में कहा गया है, है ना, हमारे क्वेश्चन में ए के लेफ्ट में कहा गया है। हेलो जी आ जाइए फटाफट, ए के लेफ्ट में कहा गया है, क्लियर है? तो ए के लेफ्ट में कौन है? एच है, ए के लेफ्ट में एच है, ठीक है, सही था। तीसरा, how many person sits between D and G? D और जी के बीच में कितने लोग हैं? डी और जी के बीच में कितने लोग हैं? करिए फास्ट कि डी और जी के बीच में कितने लोग हैं। डी और जी के बीच में कितने लोग हैं? अरे नहीं, मैंने पता क्या, मैंने ना राइट में देख लिया था, जबकि एक्चुअल देखना था लेफ्ट में, एक्चुअल देखना था लेफ्ट में। तो जी और सी, जी और डी के बीच में कितने लोग हैं? मोर देन थ्री हैं। How many persons facing south direction? South में कितने लोग देख रहे हैं? साउथ में कितने लोग देख रहे हैं? देखिए ऐसा क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि ये दोनों तरफ फेस कर रहा था, नॉर्थ और साउथ, तो ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। करिए क्वेश्चन अगला क्या होगा? How many person facing north direction, south direction, south direction में कितने लोग देख रहे हैं? चार लोग हैं जो साउथ में देख रहे हैं। Which of the following pair sits at extreme end? एक तरफ तो जी है और दूसरी तरफ बी है, तो जी और बी का पेयर यानी ऑप्शन नंबर बी, जी और बी का पेयर यानी ऑप्शन नंबर बी, जी और बी का पेयर यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड है।
हाँ, छोटी मैं यही वाला क्वेश्चन बता रहा था आपको कल, कल या आज हमारी जब भी बात हुई होगी आपसे, ठीक है, तो मैं आपको यही वाला क्वेश्चन बता रहा था कि ये आपका कोडिंग डिकोडिंग का बेसिक है फॉर IBPS क्लार्कियल, ठीक है, ये आपका कोडिंग डिकोडिंग का बेसिक है फॉर IBPS क्लार्कियल। चाइनीज में कराने की बात कर रहा था आपको, तो अगर इसके क्वेश्चन आते हैं तो थ्री टू फाइव क्वेश्चन इसके बनते हैं, पांच पहले बनते थे, अब दो से तीन क्वेश्चन आपका ऑलमोस्ट इसका बनता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे टाइमर लगा दूंगा मैं, करिए फटाफट सभी लोग फास्ट। डन एवरीवन, बता दीजिए एक बार डन हो गया सभी का। एक बार बना लीजिए फटाफट, सबका बन गया। मेरी आवाज आ रही है सबके पास? बता दीजिए एक बार। बनाइए फास्ट। वैदेही वैदेही सिंह बेटा बना। सविता की तरफ से तो क्वेश्चन डन है, बन गया, वेरी गुड। अब देखिए जिन बच्चे को ये क्वेश्चन करने में दिक्कत होगी वो बता दीजिएगा मुझे प्लीज, इसका मैं बता दूंगा तरीका कि इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करते हैं, ठीक है जी। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। क्वेश्चन नंबर वन में पूछा गया है ग्रे मैजेंटा का कोड क्या होगा, ग्रे मैजेंटा का कोड क्या होगा। क्वेश्चन नंबर वन, ग्रे मैजेंटा का कोड क्या होगा, क्वेश्चन नंबर वन।
ग्रे और मैजेंटा का कोड क्या होगा? क्वेश्चन नंबर वन करिए fast. Question number one, grey और मैजेंटा का code. Very good, very good. Grey और मैजेंटा का code, right answer is option number D, Y G N G. काफी सारे बच्चों को कंफ्यूजन, अ, लग रहा है, ये देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास ब्लैक, ब्राउन, वाइट, वाइट और पिंक है। तो देखो बेटा वाइट यहाँ भी है और वाइट यहाँ भी है, इसके बाद वाइट नहीं है कहीं पे भी। तो हमारे पास अगर हम वाइट के कोड की बात करेंगे तो हमारे पास वाइट का कोड जो है वो क्या बन के आएगा, ये देख लेते हैं एक बार। इन दोनों में वाइट वाइट है, तो इन दोनों में वाइट है तो आईपी हो गया। वाइट का कोड क्या हो गया? आईपी हो गया। वाइट का कोड हो गया आपका आईपी हो गया, ठीक है। इसके बाद आपके पास क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन इसके बाद ब्राउन है, ब्राउन है और ब्राउन आपका और कहीं नहीं है। तो फर्स्ट और थर्ड में क्या कॉमन हो रहा है, एन डब्ल्यू। तो ब्राउन का कोड क्या हो गया, एन डब्ल्यू हो गया। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चे यहाँ पे ऑरेंज है, यहाँ पे ऑरेंज है और यहाँ पे ऑरेंज है, है ना। तो ऑरेंज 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 का कोड क्या हो गया, है ना, ऑरेंज का कोड क्या हो गया, तो एन जी है, है ना, जी एन है, ठीक है, जी एन है और यहाँ पे जी एन है, तो जी एन जी एन और जी एन है। तो ऑरेंज का कोड क्या हो गया, ऑरेंज का कोड हो गया जी एन। अब हमारे पास बचा ऊपर में ब्लैक और पिंक का, तो बेटा जी ब्लैक और पिंक में पिंक ये रहा, पिंक ये रहा, तो पिंक पिंक में कॉमन क्या है, पिंक पिंक में कॉमन है टी ई, पिंक पिंक में कॉमन है टी ई। तो मेरे प्यारे बच्चे यहाँ पे अगर मैं पिंक की बात करूँ तो पिंक का कोड क्या हो जाएगा, पिंक का कोड हो जाएगा टी ई, पिंक का कोड हो जाएगा टी ई। तो उसी तरीके से यहाँ ब्लैक बच गया, ब्लैक का कोड हो जाएगा के एल, ठीक है। अब हमारे पास दूसरे वाले सेगमेंट में क्या बचा है, रेड और येलो, रेड और येलो। तो बेटा रेड और येलो का ये दो चीजें जो है वो अनकन्फर्म्ड है, और ग्रे और ब्लैक और ग्रीन की बात करेंगे तो ब्लैक ऊपर है और ब्लैक नीचे है, तो ब्लैक का के एल हो चुका है, ठीक है। अब बचा ग्रे और ग्रीन, ठीक है, और ऊपर बचा ये दोनों, तो ये दोनों आपका कॉमन वाला पार्ट हो गया। तो क्वेश्चन वही पूछा है आपसे क्या कि ग्रे और मजेंटा का कोड क्या होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों ग्रे का कोड क्या हो जाएगा यहाँ पे, वाई जी और एस आर में से कोई एक होगा, तो वाई जी और एस आर में से कोई एक होगा, है ना, वाई जी और एस आर में से कोई एक होगा। और मजेंटा का कोड क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, मजेंटा का कोड क्या होगा, तो मजेंटा का कोड हो जाएगा एन जी, मजेंटा का कोड हो जाएगा एन जी। तो हमारा right answer option number D की तरफ इंडिकेट करेगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, what is the code for white in the coded language. White का कोड क्या होगा, करिए फास्ट व्हाइट का।
वाइट का टाइमर लगाना भूल गया मैं ना। वाइट का आईपी हो जाएगा, आईपी यानी कि ऑप्शन नंबर ए। वाइट का आईपी, आईपी यानी कि ऑप्शन नंबर ए। देखिए वाइट की अगर हम बात करें यहाँ पे तो वाइट का आईपी सबसे पहले ही निकाल के रखा गया था, ठीक है। तीसरा, what is the code for brown in the coded language, brown का कोड क्या होगा? What is the code for brown in the coded language. अब यहाँ पे ब्राउन और पिंक का एन डब्ल्यू टी ई, तो एन डब्ल्यू टी ई है तो हमारा आंसर इसके हिसाब से तो कैन नॉट भी आना चाहिए ना आठवें का, है ना, क्योंकि ब्राउन का एन डब्ल्यू टी ई बनेगा तो आठवें का कैन नॉट बी डिटरमाइन होना चाहिए ना, ठीक है। नाइन, जी एन का कोड क्या होगा, निकालिए फटाफट, जी एन का कोड क्या होगा। जी एन का कोड होता है गुड नाइट, वो वाला नहीं लगाना है, ठीक है, जी एन लगाना है। क्या हुआ बेटा, कंफ्यूजन कहाँ पे है क्वेश्चन नंबर एट पे बेटा? ब्राउन का कोड पूछा गया है ना, ये एक बार देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। ब्राउन का पूछा गया है ना, ब्राउन का एन डब्ल्यू है, और बेटा ब्राउन कहाँ कहाँ पे है, जहां जहां पे ब्राउन है वहां वहां पे और कोई कलर है क्या? ब्राउन और मजेंटा नहीं, ब्राउन का तो कंफर्म है ना। शिवानी गोयल, ब्राउन और पिंक, अच्छा हाँ ठीक है ठीक है, ब्राउन और पिंक, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ब्राउन और पिंक, ब्राउन और पिंक, ठीक है, यू आर राइट, ब्राउन और पिंक जी।
कंफर्म सही ब्राउन का एन डब्ल्यू कंफर्म है पिंक का
देखिए यहां पे ना जहां जहां पे ब्राउन है वहां वहां पे पिंक है, ध्यान से देखिए बोर्ड पे, जिस लाइन में ब्राउन है उसी लाइन में दो कोड पिंक का भी है, तो ये चीज कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि ब्राउन का कोड क्या है और पिंक का कोड क्या है। ध्यान से देखिए आप लोग, जहां जहां पे ब्राउन है वहीं पे उसी लाइन में पिंक है, ध्यान से देखिए, जहां पे ब्राउन है वहीं पे पिंक है, है ना। तो ब्राउन और पिंक, तो
सर ब्राउन के लिए ई निकाल एन।
हम लोगों ने जो एन डब्ल्यू निकाला था, हम लोगों ने जो एन डब्ल्यू निकाला था वो गलती से निकाल दिया था, क्योंकि जहां पे ब्राउन है ना वहीं पे पिंक है, तो कंफर्म नहीं हो पा रहा है। एक बार ना स्क्रीन पे देखिए, है ना, एक बार स्क्रीन पे देखिए आप लोग, यहाँ पे मैं फिर से निकाल देता हूं, एक बार स्क्रीन पे देखिए, मैं फिर से निकाल देता हूं, देखिए ध्यान से, एक बार ना स्क्रीन पे देखिए, मैं फिर से निकाल देता हूं, ठीक है। <coughs> एक बार स्क्रीन पे ध्यान से देखिए आप लोग, मैं फिर से निकाल देता हूं ब्राउन का। देखिए पहले लाइन में ना ब्राउन है, ठीक है, और ब्राउन है आपका कौन से लाइन में, इसके बाद ब्राउन है आपका तीसरे लाइन में ब्राउन है। तो पहले और तीसरे में ध्यान से देखेंगे जब आप लोग, तो एक कोड हो जाएगा कौन सा, एन डब्ल्यू, और एक कोड हो जाएगा आपके पास यहाँ पे आ, पहले और तीसरा में K L G N I P, brown और पिंक है ना, तो के एल है नहीं, G N N W N G T E, हाँ टी ई हो जाएगा क्योंकि देखो ना यहाँ पे टी अलग से है, ऑरेंज के नीचे टी ई है। तो बेटा कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि ब्राउन का कोड एन डब्ल्यू होगा या टी ई होगा। क्यों? क्योंकि जहां पे ब्राउन है वहीं पे पिंक है। ध्यान से देखिए, जहां पे ब्राउन है वहीं पे पिंक है, तो ब्राउन और पिंक के लिए दो कोड निकल के आ रहा है, एन डब्ल्यू और टी ई, क्योंकि एन डब्ल्यू और टी ई दोनों उसी लाइन में कॉमन है। कंफर्म हुआ? कंफर्म हुआ हंड्रेड परसेंट। एक्चुअली हम लोगों ने स्टार्टिंग में इस चीज को देखा नहीं था ध्यान से, इस वजह से वो मिसमैच हो गया था। ठीक है, तो जिन बच्चों का मैंने पर्सनली कंफर्म किया है ये क्वेश्चन, एक चॉकलेट उनके पे हमारा ऐड हो गया। ध्यान रखिएगा आप लोग, जोड़ते रहिएगा। जिस दिन पूरा मतलब डब्बा भर जाएगा ना पेटी वाला चॉकलेट से, उस दिन बता देना, आके उठा के ले जाऊंगा, है ना। ठीक है, कंफर्म हुआ ब्राउन वाला आंसर? कंफर्म हुआ बेटा ब्राउन वाला आंसर? देखो यहां पे मैं कंफ्यूज नहीं हुआ, वहां पे क्या हुआ ना कि वहां पे ब्राउन, यहां पे पिंक जो है ना छिपा हुआ था, पिंक छिपा हुआ था। शिक्षा क्लियर हुआ? हाँ, जीएन का कोड क्या था? जीएन का कोड क्या था? जीएन, हाँ जीएन का कोड क्या था बेटी? जीएन का कोड बताओ। अरे पता है मैं जुकाम से इतना परेशान हूं भाई, इतना परेशान हूं, है ना, कि पूछो मत। एक तो लोगों ने परेशान कर रखा है, कुछ लोग हैं जो परेशान करके रखे हुए हैं, उनको समझ में नहीं आता है, तबीयत खराब है फिर भी परेशान करके रखा हुआ है। छोटी समझा दो, पहले बता रहा हूं मैं, है ना। एक तो तबीयत खराब है, ऊपर से लोगों ने दिमाग खराब कर रखा है। समझा दो आप, पहले बता देता हूं मैं।
तो जीएन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑरेंज हो जाएगा। जीएन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑरेंज हो जाएगा। Red orange green, red orange green, लाल पीला हरा, नहीं लाल ऑरेंज और हरा, लाल ऑरेंज और हरा। <laughs> किसका नाम लूं मैं जिसने मुझे परेशान कर रखा है? कंट्रोल सर कंट्रोल, है ना। चलिए बताइए फटाफट आंसर क्या होगा यहाँ पे। ये तो ठीक है, विक्स विद स्टीम कोल्ड, है ना, छू मंतर, बट ये स्टीम कोल्ड इंग्लिश में मत लिखा करिए ना। कोल्ड का तो मतलब चलो ठीक है, वो कोल्ड कॉफी पीते हैं ना, वो सीसीडी में जाके तो याद है, वो कोल्ड कॉफी याद है, है ना। दसवें का राइट आंसर। अच्छा एक चीज और बता देते हैं, पाँच बजे वाली क्लास पोस्टपोन्ड करूंगा मैं आज, क्योंकि मुझे ये चीज याद नहीं था कि यूट्यूब की क्लासेस तीन बजे से है, है ना। पाँच बजे वाली क्लास पोस्टपोन्ड करूंगा मैं आज, उसके बदले रात में हम लोग दो क्लासेस लेंगे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या है इसका? Right answer is option number D. अब देखिए इसको छोड़ते हैं, है ना, इसको छोड़ते हैं, इसके बदले में आपको एक मैं नया शीट यहाँ पे अवेलेबल करके देता हूं मैं। इसको छोड़ते हैं, इसके बदले में मैं आपको एक नया शीट यहाँ पे अवेलेबल करके देता हूं, सभी बच्चों को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहां रहूं जहां में। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, धमाकेदार एंट्री के साथ एक नए क्वेश्चन की शुरुआत आपके स्क्रीन पे। और इस क्वेश्चन के लिए मैं यहाँ पे टाइमर लगाऊंगा, है ना, मेरी मर्जी है कि मैं यहाँ पे टाइमर लगाना चाहता हूँ। इस क्वेश्चन के लिए मैं यहाँ पे टाइमर लगाना चाहता हूँ, जो कि हमने लगा दिया। शिक्षा बेटा ये वाला क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, है ना, प्लीज एकदम मन से बनाइएगा।
चाइनीज कोडिंग वो होती है ना जिसमें सिंबल भी फाइंड आउट करना होता है, एट द रेट मतलब सिंबल होता है, नंबर होता है। अरे जो ऑप्शन पे एलिमिनेट करना सिखाया था। चलो चाइनीज कोडिंग ना मैं आपको आज तो शाम को इनपुट आउटपुट रात में कराऊंगा, उसके साथ साथ चाइनीज कोडिंग भी लगा देता हूं मैं, ठीक है। चाइनीज कोडिंग आज रात को और इनपुट आउटपुट, ठीक है। बट पाँच बजे वाली क्लास मैं पोस्टपोन करूंगा, ठीक है। पाँच बजे, पाँच बजे का टाइम मेरे गप्पे मारने का टाइम होता है ना, अगर क्लासेस पहले ज़्यादा देर की हो जाए तो। क्या हुआ गाइस? बन गया, इनसे बन गया, अ, मोनी प्रसाद बन गया। बनाइए फटाफट।
अच्छा एक चीज और बता दूं कि आज जो शाम को पांच बजे वाली क्लास है ना, वो हमने सात बजे रीस्केड्यूल्ड कर दिया है। शाम को पांच बजे वाली क्लास हमने सात बजे का कर दिया है, तो आप सभी बच्चे तैयार रहिएगा। शाम को पाँच वाला क्लास सात पे कर दिया है, ठीक है। आइए देखिए, यहाँ पे कुछ बच्चों से क्वेश्चन बन गया और कुछ बच्चों से क्वेश्चन नहीं बना होगा, ठीक है। आओ एक बार देख लेते हैं किन किन बच्चों से क्वेश्चन बना है और किन किन बच्चों से क्वेश्चन वहाँ ये वाला नहीं बना है। तो देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहे हैं आपसे, क्वेश्चन कह रहे हैं कि हमारे पास सारे के सारे लोग जो हैं वो कहाँ बैठे हुए हैं, सारे के सारे लोग कहाँ बैठे हुए हैं, स्क्वायर टेबल पे बैठे हुए हैं, ठीक है। कल SBI PO second shift में है, okay, not bad. Square table पे बैठे हुए हैं। अभी स्क्वायर टेबल का सबसे देखो यहाँ पे ना जिन बच्चे का क्लियर नहीं होगा, है ना, एक शॉर्टकट में हिंट दे देता हूं मैं, समझ जाना। जिस बच्चे का ये क्वेश्चन क्लियर नहीं होगा, ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले कुछ बच्चों ने कोडिंग वाला क्वेश्चन क्लियर किया था, वो ब्राउन और पिंक वाला, है ना, तो आप वो तरीका अपना सकते हैं, आप वो तरीका अपना सकते हैं, ठीक है, जिन बच्चों का ये क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ होगा। गॉट इट? आइए अब क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन ये कहता है कि चार लोग जो हैं वो कॉर्नर पे बैठे हैं और फेसिंग इनसाइड, चार कोने पे फेसिंग इनसाइड है, चार कोने पे फेसिंग इनसाइड है और बाकी चार बीच में फेसिंग आउटसाइड है। देखो बेटा, जब कभी भी ऐसा मुद्दा फंस जाए, जब कभी भी ऐसा मुद्दा फंस जाए तो जब आप अंदर की तरफ देखोगे तो ये वाला एरिया आपका लेफ्ट होता है, बट यही आउटसाइडर के लिए एरिया क्या होता है, राइट होता है। और जब अंदर की तरफ देखेगा तो ये राइट होता है और ये वाला एरिया क्या होता है, लेफ्ट होता है। गॉट इट? ये वाला एरिया आपका क्या होता है, लेफ्ट होता है, आउटसाइडर एरिया लेफ्ट। अब क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, ध्यान से समझो। कह रहे हैं क्वेश्चन कि D is second to the right of A. अब मेरे प्यारे बच्चों, हमारे पास अभी तक ये चीज कंफर्म नहीं हुआ कि डी कहां बैठा हुआ है, नहीं हुआ। बट क्वेश्चन कितना है, क्वेश्चन कैसा है, क्वेश्चन बड़ा है या नॉर्मल सा है, क्वेश्चन स्मॉल है, मीडियम है या फिर लार्ज है या एक्सेल है, क्वेश्चन का साइज कैसा है। अगर क्वेश्चन का साइज स्मॉल और मीडियम है तो इसी डायग्राम पे बिठा दो, शुरू कर दो बिठाना। क्वेश्चन कह रहे कि D is second to the right of A, D जो है वो सेकंड राइट है किसके, ए के। तो अगर ए यहां होगा तो ए के सेकंड राइट में डी यहां होगा, और अगर ए यहां होगा, अगर ए यहां होगा तो ए के सेकंड राइट में डी यहां होगा।
ठीक है, क्वेश्चन का साइज आपका बिल्कुल स्मॉल है, है ना, तो दोनों तरफ ले लिया क्योंकि एक दो लाइन में क्वेश्चन ही कंफर्म हो जाना है। आगे क्या कह रहे हैं कि two persons are between D and F, तो अगर डी ये रहा तो एक दो एफ यहां, एक दो एफ यहां, कंफ्यूजन है, ठीक है, कंफ्यूजन है <coughs> कि डी और एफ के बीच में दो लोग हैं, डी और एफ के बीच में दो लोग हैं, कंफ्यूजन है, छोड़ दो, आगे बढ़ो। G does not faces D, G का फेस डी की तरफ नहीं है। अब एक चीज बताओ, जी का फेस डी की तरफ नहीं है का मतलब क्या है कि अगर डी, अगर डी अंदर देख रहा है तो डी का फेस अगर इधर है तो जी का भी फेस इधर नहीं होगा, यानी कहीं भी दोनों कॉर्नर पे नहीं बैठेंगे, डी और जी, अ, कौन सा जी और डी कॉर्नर पे नहीं। तो हम लोग ना यहां पे जी को बिठा सकते हैं, क्यों? क्योंकि जी का फेस जो है वो डी की तरफ नहीं है, डी के अपोजिट है। ये दोनों अगर देखा जाए तो दोनों का फेस सेम उसमें है। क्लियर है ना, यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है। अब देखो क्वेश्चन क्या है कि H is third to the right of F, H third right है किसके, एफ के, एच थर्ड राइट है किसके, एफ के, और बी ऑपोजिट है सी के, बी ऑपोजिट है सी के। अब एक चीज क्लियर हुआ कि बी सी कहीं पे भी बैठेंगे, कॉर्नर पे बैठेंगे, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि H, H is third to the right of F, अच्छा E sit second to the right of B, तो बेटा पहले बी बिठा लो, B sits opposite of C, B opposite है किसके, सी के। तो अगर आप सपोज, मुझे भी नहीं पता सीरियसली, बी ऑपोजिट है सी के, ठीक है, और E second to the right है बी के, तो बी के सेकंड टू द राइट यहां पे ई आ सकता है क्या, बी के सेकंड टू द राइट यहां पे ई आ सकता है क्या? तो क्वेश्चन क्या बना, क्वेश्चन फिर से बन गया क्या कि G, sorry H is third to the right of F, H third right है किसके, एफ के, तो एच थर्ड राइट है किसके, एफ के। क्या ये लाइन सेटिस्फाई होगा? एच थर्ड राइट है एफ के, क्या ये लाइन सेटिस्फाई होगा? नहीं ना, नहीं ना, ये लाइन सेटिस्फाई नहीं होगा ना। तो अब बी और सी अपोजिट है, तो अगर आप बी को यहां पे बिठा दो और सी को यहां पे बिठा दो, तो क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि E second to the right है बी के, तो बी के सेकंड टू द राइट में ई है। अब हमारा क्वेश्चन ये कहता है क्या कि एच जो है वो थर्ड राइट है एफ के, तो एफ के थर्ड राइट में, तो एफ अगर यहां पे होगा तो फर्स्ट सेकंड थर्ड राइट में एच होगा। बेटा क्वेश्चन देखो ध्यान से, बन के रेडी है, क्वेश्चन देखो ध्यान से, बन के रेडी है एवरीवन, एक बार क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, बन के रेडी है।
Two person between D and F, हाँ तो डी और एफ के बीच में दो पर्सन देखो सेटिस्फाई हो गया, सेटिस्फाई हो गया वो, देख लो ध्यान से, क्लियर है। शिक्षा बेटा, सविता गोयल, एवरीवन, यहाँ पे सभी लोग जितने भी वैद्य ही हैं, है ना, मोनी प्रसाद हैं, और जो बच्चे ऑफलाइन देख रहे हैं यहाँ पे और जो बच्चे लाइव देख रहे हैं, सभी लोग बता दीजिए मुझे कि ये क्लियर है। ऑफलाइन देखने का मतलब जो बच्चे रिकॉर्डेड देखेंगे वो भी यहाँ पे बता सकते हैं। क्लियर अगर नहीं होगा तो सेम टाइप का क्वेश्चन मैं किसी दूसरे, अ, क्लास में अरेंज कर दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक बार कमेंट करके बता दीजिए मुझे ये क्लियर है क्या। अगर क्लियर है तो ठीक है, नहीं क्लियर है तो फिर से आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा ये वाला मैं। यस बॉस, क्लियर है बेटा। क्वेश्चन है who among the following sits second to the right of G. G के सेकंड राइट में कौन है? <clears throat> जी के सेकंड राइट में कौन है बताइए। क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा कि who among the following person sits second to the right of G. Right answer option number B, that is A. Right answer option number B, that is A. ये IBPS क्लार्कियल का एडमिट कार्ड कब आ रहा है? अभी तो प्री का एडमिट कार्ड आएगा ना, तब जाके आप लोगों का प्रीलिम्स का एडमिट कार्ड आएगा। पहले प्री का एडमिट कार्ड आएगा तब जाके प्रीलिम्स का एडमिट कार्ड आएगा। करिए फास्ट। Question number 2, हाँ, क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर बता दीजिए क्या होगा। Very good, option number A कि who among the following person sits third to the right of C, A यानी कि जी, ऑप्शन नंबर ए यानी कि जी। थ्री करिए क्वेश्चन नंबर थ्री, करिए question number three. Question number three में कहा गया how many person are sits between A and D when counted from left of A. A के लेफ्ट में अगर काउंट किया जाए तो ए और डी के बीच में कितने लोग हैं? करिए फटाफट। डी दैट इज फाइव। कह रहे कि how many persons between A and D और काउंट करना है ए से, तो ए और डी के बीच में कितने लोग हैं, ए और डी के बीच में कितने लोग हैं, तो ए और डी के बीच में कितने लोग हैं, ए और डी के बीच में कितने लोग हैं, जबकि ए के लेफ्ट में काउंट करना है तो ए के लेफ्ट में एक दो तीन चार पाँच लोग हैं, है ना, पाँच लोग हैं, ध्यान दीजिए पाँच लोग हैं, क्योंकि ए का लेफ्ट तो इधर होगा ना, तो पाँच लोग हैं। तो इस केस में हमारा राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा काउंटेड फ्रॉम ए, यानी कि ये हो जाएगा five, left of A, answer is five. Clear है, आंसर इज फाइव। तीसरा चौथा क्वेश्चन है which of the following statement is true regarding E. E के रिगार्डिंग कौन सा वाला स्टेटमेंट ट्रू है, ई के रिगार्डिंग कौन सा वाला स्टेटमेंट ट्रू है, ई के रिगार्डिंग कौन सा वाला स्टेटमेंट ट्रू है, करिए फास्ट। हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दीजिए बेटा, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दीजिए आप लोग।
D corner side, option number D. Four का right answer option number D. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव एक अलग निकालना है। क्वेश्चन नंबर फाइव एक अलग निकालना है। वेरी गुड, वेरी गुड, करिए फास्ट। पांचवे का right answer option number D है या ई है? डी है या ई है? सविता गोयल एक बार चेक करिए बेटा आप अपना आंसर, आपने आंसर में दिया है option number E, option number D दिया है, है ना? ठीक है, right answer is G A. Time start है इस क्वेश्चन के लिए, टाइमर स्टार्ट इस क्वेश्चन के लिए, करिए फास्ट, करिए फास्ट। नहीं नहीं बेटा, आपने ना वैदेही के मतलब जो नीचे से दूसरा कमेंट है उसके ऊपर देखो ध्यान से डी दिया हुआ है। अब मुझे लग रहा है कि डी जो है वो पिछले क्वेश्चन का शायद आपने दिया होगा।
ये वाला बन गया क्या? वन मिनट फोर्टी सेकेंड्स। चलिए अब एक बात बताइए गाइज, ये मैं सॉल्व कर दूं या आप लोग खुद ही सॉल्व कर दोगे? मैं सिर्फ क्वेश्चन दिखा दूं, वो लास्ट क्वेश्चन का था। बताइए ये मैं सॉल्व कर दूं या आप लोग खुद ही सॉल्व कर दोगे? आर का कोड क्या होगा? ए आर ई। आर का कोड क्या होगा बताइए? आर का कोड क्या होगा? कमेंट करिए, आर का कोड क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या होगा? Option number C, that is A E. ये सॉल्व करने की आवश्यकता है क्या मुझे? ये क्वेश्चन मुझे सॉल्व करने की आवश्यकता है क्या? कोड फॉर ए आर, तो ए आर तीन जगह पे है, तो तीनों जगहों में कोड क्या आएगा? ए ई, ए ई। तो ए आर का कोड क्या हो जाएगा? ए ई हो जाएगा। ए आर का कोड क्या हो जाएगा? ए ई हो जाएगा। ठीक है, हाँ, ए आर का कोड हो जाएगा ए ई। Got it? चलिए, what is the code for right? Code for right, code for right, right का कोड क्या होगा?
राइट का कोड क्या होगा ये देख लेते हैं। राइट है हमारे पास सिर्फ यहां पे बस। अब देखो ध्यान से देखना कैसे निकालते हैं राइट का कोड, है ना, ध्यान से देखना कैसे निकालते हैं राइट का कोड, मतलब एक ही क्वेश्चन, एक डेटा से एक क्वेश्चन कैसे निकालते हैं। राइट ये रहा, <clears throat> राइट का कोड ए ही नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद राइट का कोड ओ एम नहीं होगा, ठीक है। अब राइट के कोड के लिए बचा हमारे पास तीन, जी एच एन ओ, दो बचा, जी एच और एन ओ, ठीक है। तो ये जी एच और एन ओ जो है वो कहीं और कॉमन नहीं हो रहा है, ठीक है, जी एच और एन ओ कहीं और कॉमन नहीं हो रहा है। तो राइट का आंसर या तो जी एच होगा या एन ओ होगा। Answer is can not be determined. Answer आपके हाथ में है, आंसर आपके हाथ में है। क्वेश्चन नंबर आठवें का टी ए किसका आंसर है, टी ए किसका आंसर है, कुछ नहीं करना है, आ जाओ क्वेश्चन पे। टी ए किसका आंसर है, सब हटा दो ऐसे, पहले देख लो टी ए है कहाँ, टी ए ये रहा। अब ये टी ए कहीं और कॉमन नहीं है ना, <clears throat> टी ए जिसका भी आंसर होगा नीचे वाले लाइन का होगा, ठीक है बेटा। टी ए का आंसर यानी कि टीम, टी ए का आंसर यानी कि टीम। तो ध्यान से देखो यहाँ पे टीम और वोट, आर तो होगा नहीं और सम होगा नहीं, तो या तो टीम होगा या वोट होगा, या तो टीम होगा या वोट होगा। तो हमारा आंसर इधर सी और डी में से एक होगा, या तो टीम होगा या वोट होगा। हमारा आंसर इधर सी और डी में से कोई एक होगा। क्लियर है, देख लीजिए, क्लियर है, बता दीजिए क्लियर है। सिंगल क्वेश्चन ऐसे ही निकालते हैं, सिंगल क्वेश्चन ऐसे ही निकालते हैं। Nine, election are policy, election are policy. तो बेटा अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने निकाला था आर का कोड ए ई, आर का कोड ए ई। तो ए ई देखो, ए ई यहां पे नहीं है तो पहला ऑप्शन हटा दो, और ए ई नीचे वाले में नहीं है तो ये भी ऑप्शन हटा दो। करिए फास्ट, करिए फास्ट, क्या आ रहा है आंसर? इलेक्शन आर पॉलिसी।
ओके, ना क्वेश्चन नंबर आर का तो क्लियर है ना कि आर का क्या होगा, आर का ए ही होगा। आर का क्लियर है ना कि ए ई होगा। बचा इलेक्शन और पॉलिसी, बचा इलेक्शन और पॉलिसी। तो ध्यान से देखिए इलेक्शन और पॉलिसी कैसे निकालेंगे यहाँ पे, है ना, इलेक्शन और पॉलिसी कैसे निकालेंगे। तो पॉलिसी यहाँ पे दो जगह पे है भैया, तो पॉलिसी दो जगह पे है, तो पॉलिसी का निकल के आ जाएगा क्या, ए ही तो होगा नहीं, पॉलिसी का ए ही होगा नहीं, ए ही किसी और का है, तो इसका हो जाएगा आपका क्या, ओ एम, है ना, तो पॉलिसी का हो जाएगा ओ एम। अब बचा हमारे पास इलेक्शन, इलेक्शन कहाँ पे है, तो इलेक्शन जो है वो सेकंड वाले में है, तो आर और राइट है, तो आर और राइट है, तो आर और राइट है, तो यहाँ से ये दो ऑप्शन हट गया। अब हमारे पास बचा है क्या, आर राइट है, है ना, तो राइट है तो जी एच और एन ओ, है ना, O N G H N O O N, है ना, जी एच एन ओ और ओ एन, ध्यान से देखिएगा, है ना, जी एच ओ, ये हो जाएगा आपका ओ एन, जी एच और एन ओ, है ना, तो जी एच और एन ओ। तो एक बात बताओ ना, यहाँ पे हमारे पास एक चीज़ क्लियर हो गया, ध्यान से देखो, ओ एन चाहिए या एन ओ चाहिए, तो हमारे पास ए ई तो है, जी एच है और ओ एन चाहिए, तो यहाँ एन ओ है तो ये हट गया, ठीक है। अब हमारे पास एन ओ नहीं ओ एन चाहिए, हट गया, बचा हमारे पास ऑप्शन नंबर डी। दूसरा कोई रास्ता हमारे पास नहीं बन रहा है इस क्वेश्चन के आंसर्स के लिए, दूसरा कोई रास्ता हमारे पास नहीं बन रहा है इस क्वेश्चन के आंसर्स के लिए। Clear everyone, clear everyone. अब यहाँ पे पूछा गया ओ एम, अभी थोड़ी देर पहले ओ एम का यहाँ पे वैदेही सिंह ने कमेंट किया है कि ओ एम का क्या होगा, ओ एम का क्या होगा, एक बार देखिए फटाफट, अभी अभी जस्ट कमेंट किया है ओ एम का क्या होगा। आ, अब देखिए रोहित का रैंक पंद्रह है टॉप से, करिए फास्ट, टाइमर लगा दिया हमने, टाइमर हमने लगा दिया।
देखिए यहाँ पे क्या है, रोहित का रैंक 15 है कहाँ, टॉप से, और 23 है बॉटम से इन अ क्लास। तो बेटा जब एक ही बच्चे का रैंक दोनों तरफ से होगा तो दोनों को प्लस करके माइनस वन कर दो। सॉरी, हम्म, तो यहाँ पे 14 प्लस कर दो तो 7 हो जाएगा, और 7 वाला एक ही ऑप्शन है, answer is option number C. Simple, क्या तामझाम करना है। अरे 15 में से एक माइनस किया तो बचा 14, 14 बचा, 14 सीधे प्लस करोगे तो 4 और 3 7। जब हमारा काम 7 से हो जा रहा है तो हम 2 प्लस 1 3 क्यों करेंगे? जितने देर में 3 लिखोगे उतने देर में 7 पे टिक लगा के आगे बढ़ लोगे, जितने देर में 3 लिखोगे उतने देर में 7 पे टिक लगा के आप आगे बढ़ लोगे। क्लियर है? ए शिवानी, क्वेश्चन क्लियर हुआ का? देखिए ध्यान से। वैदेही क्लियर हुआ बच्चे? मोनी सिंह, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 12 करिए फास्ट। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 करिए बेटा।
सुन लो मेरी पुकार बिनती, है ना। इस स्टूडियो में बिना एसी के काम नहीं होता है ना। अभी भी गर्मी लग रहा है, अभी भी गर्मी लग रहा है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, <clears throat> पहले तो ये बताइए क्वेश्चन नंबर बारह कितने बच्चों से नहीं बना? ईमानदारी से, ईमानदारी से क्वेश्चन नंबर बारह कितने बच्चों से नहीं बना, एकदम ईमानदारी से बताइए कि हाँ जी सर हमसे नहीं बना, बता दीजिए, बिल्कुल बताएँगे। सी ऑप्शन और, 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 और। पहले तो ये बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कितने बच्चों से नहीं बना। आइए क्लास के बाद भी आप लोग पूछ सकते हैं, जिनके पास पूछने की फैसिलिटी है वो आप अपना अनअकैडमी के एप्लीकेशन पे आज का डाउट वाला जो ऑप्शन है वहाँ से यूज़ करके आप पूछ सकते हैं। आइए, दीपक का रैंक थर्टी वन है बॉटम से और थर्टीन है टॉप से, तो थर्टी वन प्लस थर्टीन करोगे तो ये चौवालीस और माइनस वन करोगे तो तैंतालीस, यानी फोर्टी थ्री होगा टोटल पास, है ना, फोर्टी थ्री होगा टोटल पास। अब कह रहे हैं कि <clears throat> six boys are not participated in the examination and four are fail, तो चार गो जो फेल हो गए हैं तो ये हो जाएगा सैतालीस गो एग्जाम दिए हैं, एग्जाम में, अ, प्रेजेंट हैं, और छह ठो बच्चा क्या हो गया है, एग्जाम देने नहीं आया, तो छः छः बारह तेरह और एक हो गया पांच, तिरपन बच्चा टोटल है क्लास में। तो हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, हमसे क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि how many, how many boys were there in the class. तो your answer is fifty three, your answer is fifty three, right answer is option number D, right answer is option number D. मिला लीजिए, your right answer is option number D, मिला लीजिए एक बार सभी लोग प्लीज।
क्लियर हुआ ये वाला? क्लियर हुआ ये वाला क्वेश्चन जो अभी स्क्रीन पे है मेरे पीछे? बता दीजिए प्लीज सभी लोग, एक बार प्लीज सभी लोग जोर लगा दीजिए कि क्लियर हुआ। क्या हुआ, मेरी आवाज नहीं जा रही है क्या आप लोगों पे? मेरी आवाज नहीं जा रही है क्या? कोई ना, एक बार रिफ्रेश करके देख लेते हैं। मेरी आवाज तो जा ही रही होगी आप लोगों के पास, ना का तो मतलब ही नहीं है। मैम कैसलेट पजल के लिए ना थोड़ा सा पहले से प्रिपेयर करना होता है। कैसलेट पजल इतना आसान नहीं है, उसके लिए थोड़ा सा पहले से प्रिपेयर करना पड़ता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उसके लिए प्रिपरेशन करना पड़ता है मैम, क्वेश्चन उसके लिए बनाना पड़ता है। मतलब क्वेश्चन देखो अभी तो बनाने को बना दो, लेकिन उसके लिए क्वेश्चन रेडी करना पड़ता है कि क्वेश्चन बनेगा कहाँ से, <coughs> है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है थर्टीन नंबर क्वेश्चन, करिए fast. Very good, correct answer is option number B. Question number fourteen करिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करिए फास्ट।
हाँ, 13 का बी है, 14 का आंसर दीजिए। 19th from the left end of a row of 37 student, Harry is 16th from the, uh, from the right end in the same row. निकालिए। टोटल लाइन में आपके पास 37 है, ये है आपका लेफ्ट से कितना 19 है, H A R A I N I, Hirani left से 19 है। In a row of 37 student and Harry is 16 from right and in the same row sixty, 16 from right Harry, है ना। Then how many student there between them, तो 19 16 जोड़ के 37 में से माइनस कर दो, सिंपल। <coughs> 9 1 10 और 5 15, 2 और 1 3 35, 35 माइनस कर दो, बचा कितना 2। Answer is 2, option number E. Answer is 2, option number E. 15वां ये आपका होमवर्क है गाइस, ये आपका होमवर्क है गाइस, तो आप लोग इसे होमवर्क के तौर पे ट्रीट करेंगे, ठीक है। आइए, ये बाकी सारे आपके जो क्वेश्चंस हम लोगों ने किए हैं ये उसके आंसर्स थे यहाँ पे जो अवेलेबल कराए गए हैं। गाइज अगर आपको यूट्यूब पे कहीं भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट नज़र आता है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक में फॉर्म अप्लाई करके और आप सबमिट कर सकते हैं। Be the first one report to particular issue to claim your prize, है ना। अगर आप पहले, अगर आप पहले होते हैं उस प्रॉब्लम को, अ, अ, सबमिट करने वाले, अ, अ, मतलब आवाज़ उठाने वाले कि हाँ ये प्रॉब्लम है ऐसे है, तो वहाँ पे आपको क्या गिफ्ट प्राइज दिया जाएगा। माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन जरूर क्लिक करिएगा। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लेट्स क्रैक का टेलीग्राम है। और गाइज शेयर जरूर करिएगा और इस सेशन को लाइक जरूर करिएगा। अभी जितने बच्चे मेरे साथ व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हैं, जो मेरे ऑफलाइन क्लास के बच्चे हैं और भी बच्चे हैं, मैं उन सबका स्टेटस चेक करूंगा कि आप सबके स्टेटस पे ये वीडियो लगा है कि नहीं। तो मिलते हैं फिर अपने अगली क्लास में शाम 7 बजे। यहाँ तक हमारे साथ बने रहने के लिए thank you so much everyone.